हाय एवरीवन, आप देख रहे हैं Mas Media बसवा कल्याण अवाम की आवाज़। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा corona virus report episode three में कि बसवा कल्याण बीदर डिस्ट्रिक्ट में किस तरह से कोरोना वायरस के केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं और कर्नाटक गवर्नमेंट ने इसी को देखते हुए 23 अप्रैल से लेकर 4 अप्रैल तक का लॉकडाउन घोषित कर दिया है। अब देखना यह होगा कि 4 अप्रैल के बाद गवर्नमेंट का क्या फैसला होगा कि ये लॉकडाउन को इसको बढ़ा दिया जाएगा या फिर लॉकडाउन इसी तरह से ख़त्म करके कुछ कुछ रिस्ट्रिक्शन दिए जाएंगे। अगर मैं बात करूं कोरोना वायरस केसेस की, तो कोरोना वायरस के केसेस 22 तारीख से हम देखेंगे, 22 तारीख और 23 तारीख का यानी आज का 22 तारीख की अगर मैं बात करूं यानी कल की, तो बीदर डिस्ट्रिक्ट में, पहले बीदर डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करेंगे। बीदर डिस्ट्रिक्ट में तीन सौ छियानवे केसेस रिपोर्ट हुए कल 22 तारीख को और तीन सौ छियानवे केसेस रिपोर्ट हुए जिसमें से एक सौ बासठ लोगों को डिस्चार्ज कर दिया गया और तीन लोगों की मौत हुई कोरोना वायरस की वजह से। और अगर मैं बात करूं तेईस तारीख की यानी आज की, तो आज पूरे बीदर डिस्ट्रिक्ट में 416 पेशेंट को रिपोर्ट हुए, 416 पेशेंट कोरोना वायरस के और 311 पेशेंट डिस्चार्ज कर दिए गए। और अगर मैं बात करूं मौत मरने वालों की कि कितने लोग आज कोरोना वायरस की वजह से डेथ हुई बीदर डिस्ट्रिक्ट में, तो दो लोगों की कोरोना वायरस की वजह से डेथ हो चुकी है बीदर डिस्ट्रिक्ट में आज की तारीख में। ओवरऑल केसेस अगर हम देखें बीदर डिस्ट्रिक्ट के, तो पंद्रह हज़ार एक सौ चौंतीस केसेस रिपोर्ट हुए आज तक बीदर डिस्ट्रिक्ट में, जिसमें से ग्यारह हज़ार सात सौ पचास लोगों को डिस्चार्ज कर दिया गया है और मरने वालों की तादाद 224 है। अगर मैं बात करूं ओवरऑल स्टेट कर्नाटका की, तो कर्नाटक में बारह लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ सत्तानवे कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं आज तक। बारह लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ सत्तानवे केसेस में से दस लाख सैंतीस हज़ार आठ सौ सत्तावन लोग डिस्चार्ज हो चुके हैं और मरने वालों की तादाद तेरह हज़ार आठ सौ पचासी लोग आज कोरोना वायरस की वजह से अपनी जान दे चुके हैं। कर्नाटक में अगर हम देखें कि करंट कितने केसेस एक्टिव हैं, तो यह आंकड़ा पहुंच जाता है एक लाख छियानवे हज़ार दो सौ छत्तीस केसेस कर्नाटका में आज आज की डेट में एक्टिव केसेस की बात कर रहा हूं। और अगर मरने वालों की तादाद अगर हम देखें, परसेंटेज में अगर हम देखें कि कर्नाटक में किस परसेंट पे केसेस बढ़ रहे हैं, तो 15.87 परसेंट केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, यानी कि पंद्रह अशारिया तीन, पंद्रह अशारिया सत्तासी फीसद लोग केसेस लगातार बढ़ रहे हैं। अब देखना ये होगा कि कोरोना वायरस पे किस तरह से कंट्रोल पाया जा सकता है। अगर मैं बात करूं ओवरऑल इंडिया की कि इंडिया में कितने केसेस अब तक रिपोर्ट हुए हैं, तो एक करोड़ तिरसठ लाख केसेस इंडिया में रिपोर्ट हो चुके हैं और जिसमें से एक करोड़ छत्तीस लाख के पेशेंट्स को रिकवर कर दिया गया है। और पूरे इंडिया में मरने वालों की तादाद एक लाख सत्तासी हज़ार बताई जा रही है डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक। एक लाख सत्तासी हज़ार लोग कोरोना वायरस की वजह से इंडिया में जान दे चुके हैं। और अगर मैं बात करूं ग्लोबली कि पूरी दुनिया में कितने केसेस हुए हैं, तो चौदह करोड़ पचास लाख केसेस पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के हो चुके हैं और आठ करोड़ बत्तीस लाख, जी हाँ, चौदह करोड़ पचास लाख में से आठ करोड़ बत्तीस लाख लोग डिस्चार्ज हो चुके हैं और मरने वालों की तादाद सैंतालीस लाख है, सैंतीस लाख है। पूरी दुनिया में सैंतीस लाख लोग कोरोना वायरस की वजह से अपनी जान दे चुके हैं। और अगर हम डोज की बात करें इंडिया में कि कितने लोगों को वैक्सीन दी गई है, कितने लोगों को दी जा रही है, आज की डेट की अगर मैं बात करूं 22 अप्रैल की, तो 22 अप्रैल की डेट तक पूरे इंडिया में पूरे इंडिया में 22 अप्रैल को अगर हम देखें तो एक 11 करोड़ लास्ट हफ़्ते की बात करेंगे, एक हफ़्ते में कोरोना वायरस की वैक्सीन कितने लोगों को दी गई एक डोज? तो 11 करोड़ पैंतीस लाख चौरासी हज़ार दो सौ उनसत्तर लोगों को वैक्सीन दे दी गई है एक डोज। और एक हफ़्ते में पूरे इंडिया में कितने लोगों को दो वैक, दो डोज मिले हैं तो इसका आंकड़ा चला जाता है एक करोड़ इक्यानवे लाख सत्तर हज़ार तीन सौ उनचालीस। तो इस तरह से वैक्सीन दी जा रही है। वैक्सीन का अगर परसेंटेज हम देखें तो पूरे इंडिया में 8.3 परसेंट लोगों को वैक्सीन का एक डोज दे दिया गया है और 1.4 परसेंट लोगों को वैक्सीन के दो डोज मिल चुके हैं। तो मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं इंडिया में, बसवा कल्याण में, बीदर डिस्ट्रिक्ट में, कर्नाटक में, तो आप एहतियात बरतिए। आप बिल्कुल भी इस चीज़ को लाइट ना लें, बिल्कुल भी इस चीज़ को हल्के में ना लें कि कोरोना वायरस हमें नहीं होगा। जी बिल्कुल, ये तमाम लोगों को हो सकता है। ये तो कोरोना वायरस कोई बीजेपी पार्टी या कांग्रेस पार्टी नहीं है कि भेदभाव करे हिंदू मुस्लिम में, ये बिल्कुल तमाम लोगों को हो सकता है। तो आप एहतियात बरतें और कोशिश करें कि घर से बाहर ना निकलें, लॉकडाउन के कानून का पालन करें और एसेंशियल्स लेने की ज़रूरत हो, ज़रूरी काम हो तभी घर से बाहर निकलें। खासकर मैं नौजवानों से अपील करना चाहूँगा कि वो बेवजह घर से बाहर ना निकलें। जब घर से निकल रहे हैं तो घर जब पहुँचें तो कोशिश करें घर में जाने के बाद गर्म पानी से हाथ पैर धोएं, बच्चों को बुजुर्गों के करीब ना जाएं, बल्कि कुछ देर वक्फा लें, गर्म पानी से हाथ धोएं और मास्क लगा कर फिरें। कोरोना वायरस लगातार बढ़ रहा है। और एक आखिरी में हमारे चैनल की तरफ से मैं आपसे अपील करना चाहूँगा कि लॉकडाउन हो चुका है, रमज़ान का महीना चल रहा है, जो लोग रोज़मर्रा की रोज़ी कमा कर अपना घर का चूल्हा जलाते हैं उनको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो मैं साहिब इस्तिताअत लोगों से, तमाम ऑर्गेनाइजेशन से गुजारिश करता हूं कि वो आगे आएँ, गरीबों की मदद करें, क्योंकि यही वक्त है मदद करने का। जब लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा तब मदद कर कर कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि मुश्किल में आप मदद करेंगे तभी आप लोगों को याद रखें, लोग, लोग आपको याद रखेंगे और आपके मदद का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mas Media बसवा कल्याण अवाम की आवाज़।